हेलो दोस्तों, आप सभी ये Announcement तो शायद ऑलरेडी आईसीएआई की वेबसाइट पर देख चुके होंगे कि आज फोर्टीन्थ जुलाई को आईसीएआई ने फाइनली ये डिक्लेयर कर दिया है कि जो सीपीटी का, FOUNDATION का या फिर FINAL का जो रिजल्ट है वो फाइनली फाइनली ट्वेंटियथ जुलाई को अराउंड सिक्स पीएम डिक्लेयर होने जा रहा है। हाँ, लेकिन यहां पर जो मैं आप सभी को एक इंपॉर्टेंट मैसेज देना चाहता हूं वो ये है कि आप सभी जो रिजल्ट की वेट कर रहे हो, जिनका तो रिजल्ट आपको आइडिया है कि हमारे एग्जाम्स बहुत अच्छे गए थे, पॉजिटिव आएगा, फिर भी अंदर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ धक धक हो रही होती है, लेकिन फिर भी उन बच्चों को टेंशन थोड़ी कम होती है। लेकिन जिन बच्चों को लग रहा है कि हमारे एग्जाम्स ओके ओके गए थे या फिर कुछ ज्यादा टेंशन है, तो मैं स्पेशली उन बच्चों को रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि देखिए, टेंशन तो हम उस चीज की करें अगर हमें लगता है कि हमारी टेंशन लेने के बाद वो चीज जो अपनी साइड है वो पलट लेगी। मींस अगर हमारा जो रिजल्ट है, हमें लग रहा है कि हमारे से पेपर खराब हो गए थे, अच्छे नहीं गए थे, हमारे टेंशन लेने से वो रिजल्ट चेंज हो जाएगा। दूसरी बात, टेंशन तब लें अगर हमें लग रहा हो कि जो अब FINAL रिजल्ट आ गया इसके बाद हम जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते, हम ना दोबारा एग्जाम दे पाएंगे और ना ही हमारे हाथ में कुछ रहेगा। दोनों में से कोई भी बात ऐसी नहीं है, सब कुछ हमारे हाथ में है और सब कुछ हमारे कंट्रोल में है। एग्जाम नहीं भी अच्छे हुए, लग रहा है रिजल्ट पॉजिटिव नहीं भी आएगा, तो भी रिजल्ट तक जितना अपने आप को बिजी रख सकते हो अपने आप को बिजी रखो। जिस दिन रिजल्ट आएगा, रिजल्ट की डिक्लेरेशन के बाद जो भी डिसीजन लेना होगा उसमें बिल्कुल भी अग्रेसिव नहीं होना और सोच समझ के पूरी प्लान के साथ जो भी डिसीजन बनाना होगा उसको बनाएं। और अगली बार अगर आपको लगेगा कि इस बार पॉजिटिव नहीं भी हो पाया, पूरे जोरों शोरों के साथ आप सब कुछ क्लियर करके सबको पीछे छोड़ जाना। तो यही मैं मैसेज आप सभी को देना चाहता था। लेकिन दोबारा फिर से मैं यही कहना चाहूंगा कि सबसे पहले तो मेरी तरफ से सभी बच्चों को all the best, all the very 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 best, क्योंकि उम्मीद तो मैं यही करूंगा कि सबका रिजल्ट अच्छा आए। लेकिन अगर किसी का रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आता है तो उसको अग्रेसिवली लेने की बजाय ठंडे दिमाग से अच्छी तरह से अच्छा डिसीजन, FINAL डिसीजन सोचकर अपने जो सही डायरेक्शन है उस पर चलें। और ज्यादा दूर नहीं है कि आप भी सभी को शायद पीछे छोड़कर सभी से आगे निकल जाओ। तो चलिए तब तक वेट करते हैं आप सभी के पॉजिटिव रिजल्ट्स की। All the best once again, thank you so much.